पारश चाबरा ने एक विवादित बयान देकर अपने लिए मुसीवते खड़ी कर ली है एक तरफ तो शेनाजियन्स और सिदनाजियन्स ने उन्हें जम कर फटकार लगाई है तो वहीं अब सल्मान कान ने भी उनको आड़ी हातों लिया है जी हाँ हाल ही में पारश चाबरा से जब एक सवाल किया गया था ट्रिब्यूट को लेकर तो उन्हों ने कहा था इन डारेकली कि रीता मा को ट्रिब्यूट देना चाहिए थे तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि सल्मान खान और शैनास गिल के मुलाकात हुई थी विकबो सीजन 15 के ग्रैन फिरनाले पर और शैनास गिल ने खुले आम कहा था कि मेरा जब भी मन होगा जैसा भी मन होगा मैं तब तक उसे ट्रिब्यूट दूँगी जब तक मेरा मन चाहेगा तो इस पर सल्मान ने भी कहा था जरूर आपका हग बनता है तो सल्मान खान ने उसी एक लाइन से सब को ये कह दिया था हीटर्स को कि भाई तुमारी हिम्मत नहीं है कुछ भी कहने की शैनास का हख है वो करेगी क्योंकि जब तो यही है जब रिलीज हुआ था तब बहुत भला बुरा कहा गया था शैनास को कि अपने पैसे बनाने के लिए कर रही है अपने बिजनस के लिए कर रही है और अब एक बार फिर से यही का जा रहा है तो इस पर शाल्वान खाना हर बार तो जवाब देंगे नहीं कि उनका यही एक जवाब काफी है हेटर्स के लिए और ये पारश छाबरा के लिए एक दम माकूल जवाब है इसी तरह से हर एक अपडेट को जानने के लिए चैनल के साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले